हेलो बच्चों, welcome to the Speedy Brains. Jawahar NAVODAYA VIDYALAYA के आप सभी के एग्ज़ाम अच्छे से हो चुके हैं, चूँकि आप सब बच्चों ने बहुत ही डेडिकेशन से अच्छे से पढ़ाई की थी। सो हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सब बच्चों का जेएनवी में सिलेक्शन हो, जिस किसी ने भी, जिस किसी ने भी पूरी मेहनत से, पूरी डेडिकेशन से तैयारी की थी। अब बच्चों होता क्या है कि तैयारी तो बहुत सारे बच्चे करते हैं, लाखों बच्चे फॉर्म भरते हैं, उसके बाद लाखों बच्चे एग्जाम में अपीयर करते हैं, लेकिन लाखों बच्चों का सिलेक्शन नहीं होता। सिलेक्शन तो उन्हीं का होगा जो बेस्ट सेलेक्टिव बच्चे होंगे, जिन्होंने जी जान से मेहनत की होगी। लेकिन कभी-कभी कुछ मेहनत करने वाले बच्चों का भी ऐसा होता है कि एक दो मार्क्स से रह गया। इसका मतलब ये नहीं है कि जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ उनके लिए अब लाइफ ख़त्म है या अब वो बच्चे कुछ नहीं कर सकते, वो बच्चे बेकार हैं। नो, मेरे सामने ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हर सेशन में बनते हैं कि पिछले एग्ज़ाम में उन्होंने अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए तो नेक्स्ट एग्ज़ाम में उन्होंने अपनी तैयारी कंटिन्यू रखी और नेक्स्ट एग्ज़ाम में वो क्वालिफाई कर गए। तो सबसे बड़ा जो फॉर्मूला है, जो मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स सेलेक्ट होते हैं, उनका सबसे बड़ा फॉर्मूला होता है कि वो कंटिन्यूअसली तैयारी करते हैं, अपनी तैयारी को नहीं रोकते और अपनी मंजिल की ओर बढ़ते जाते हैं। तो परीक्षा से जुड़े सभी सवालों का इसमें हम डिस्कशन करेंगे और आप सबके पेरेंट्स के और बच्चों के जो कंफ्यूजन है माइंड में कि अब जवाहर NAVODAYA VIDYALAYA का एग्जाम तो हो चुका है, अब बच्चे को क्या कराएँ, सिक्स्थ क्लास में कंटिन्यू करें हम उसी स्कूल में क्योंकि फिफ्थ तो आपने पास कर लिया है, या नहीं करें, टीसी निकलवा लें, या जवाहर NAVODAYA VIDYALAYA के एग्ज़ाम का, अ, रिजल्ट आने का वेट करें, या कुछ बच्चे इतने कॉन्फिडेंट होंगे कि हमारा तो हो ही गया सिलेक्शन। तो इसी सब विषय में हम लोग बात करेंगे आज, और आगे हमें क्या अपने बच्चे के लिए चुनाव करना चाहिए, बच्चों को अपने फ्यूचर के लिए क्या करना चाहिए, उसी पर हम आज बात करेंगे। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न कि पास होने के लिए कम से कम कितने क्वालिफाइंग मार्क्स होने चाहिए। आपके कितने क्वालिफाइंग मार्क्स होने चाहिए? What are the qualifying marks for pass this exam? तो याद रखिए, इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए हर सब्जेक्ट में आपको 40% मार्क्स लेने होंगे। 40% मार्क्स आपके नॉन वर्बल रीजनिंग में आ गए, आपके 40% मार्क्स मैथ्स में आ गए, 40% इंग्लिश में आ गए, या लैंग्वेज में कोई भी लैंग्वेज जो भी आपने ली है, इंग्लिश या हिंदी, तो आप पास माने जाते हैं, क्वालिफाइंग मार्क्स। लेकिन पास होने का ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि आप जवाहर NAVODAYA VIDYALAYA में चयनित हो गए हैं, आपका एडमिशन हो गया है।
पासिंग मार्क्स है ये, कि आप पास तो हो गए हैं, अब आपको मेरिट का इंतजार करना है, कट ऑफ का इंतजार करना है। तो कट ऑफ भी एक बहुत बड़ा सवाल है बच्चों के मन में। तो कट ऑफ देख लेते हैं बच्चों, याद रखिएगा कट ऑफ जो मेरा तजुर्बा कहता है, जो प्रीवियस ईयर्स के कट ऑफ हमने देखे हैं और इस बार के एग्जाम का लेवल देखा है हमने, जो जो क्वेश्चन पेपर का लेवल देखा है, वो ये कहता है कि कट ऑफ 88 से लेकर 92 के बीच में जाएगी। ये प्लस माइनस थ्री हो सकती है दोनों तरफ, बढ़ भी सकती है और घट भी सकती है, ठीक है, क्योंकि बच्चों ने बहुत मेहनत की है, बच्चे बहुत मेधावी हुए हैं, इस बार एग्जाम बहुत अच्छा हुआ है बच्चों का। और कुछ बच्चे ये भी कह रहे थे एग्जाम बहुत टफ आया था, उस हिसाब से कट ऑफ नीचे जानी चाहिए। लेकिन कुछ बच्चे जिन्होंने वास्तव में मेहनत की थी, रियली जिन्होंने डेडिकेशन से तैयारी की थी, वो बोलते हैं कि एग्जाम बहुत ईजी था। तो मैंने दोनों का लेवल जो बैलेंस करके जो एवरेज निकाला वो ये कि 88 से बानवे के बीच में यदि आपके नंबर मार्क्स आ रहे हैं, इसमें भी वेरी करेगा अर्बन का और रूरल का, ये प्लस थ्री माइनस थ्री चलेगा, रूरल का जनरल कैटेगरी यही बैठेगा, ठीक है, और बाकी O B C S C S T वो सब इसके नीचे ही रहेंगे और मार्क्स में, और जनरल कैटेगरी इतना बैठेगा अट्ठासी से बानवे प्लस माइनस थ्री अर्बन और रूरल दोनों का आसपास। अब बच्चों के 85 मार्क्स हैं, तो बच्चे सोच रहे हैं कि कट ऑफ मेरी लग जाएगी, हो सकता है लग जाए, क्योंकि मैंने कहा ना plus three minus three, eighty five पे भी कट ऑफ जा सकती है और कट ऑफ तो 93 पे भी जा सकती है। लेकिन जवाहर NAVODAYA VIDYALAYA में एक ये सस्पेंस जो लोगों को नहीं पता है, क्लियरिटी कर दूं मैं कि डिस्ट्रिक्ट वाइज भी कट ऑफ लगती है, डिस्ट्रिक्ट वाइज ही कट ऑफ लगती है। किसी किसी डिस्ट्रिक्ट में कट ऑफ बहुत हाई चली जाएगी, जैसे बिहार में कई डिस्ट्रिक्ट्स में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, कट ऑफ 97 तक चली जाती है, यानी 97 से ऊपर जिसके मार्क्स हैं सिर्फ उन्हीं को एडमिशन मिलेगा, बाकी को नहीं मिलता। तो ये डिस्ट्रिक्ट वाइज है, और कहीं कहीं पे 75 पे भी एडमिशन हो जाएगा, किसी किसी डिस्ट्रिक्ट में ज़्यादा ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, 75 पे भी। लेकिन 85 वाले बच्चे ये बिल्कुल ना समझे कि मेरा सिलेक्शन हो चुका है, अब मुझे निश्चिंत हो जाना है, मुझे जेएनवी मिल गया। और 91 मार्क्स वाला बच्चा भी, 91 मार्क्स वाला बच्चा ये ना समझे कि मेरा तो जेएनवी में सिलेक्शन नहीं होगा, कट ऑफ बहुत ऊपर चली जाएगी। तो दोनों ही बातें हैं कि आपको फुली कॉन्फिडेंट नहीं रहना, क्योंकि मेहनत करना आपका काम था, रिजल्ट आ चुका है, अब आपसे ज़्यादा जिस बच्चे ने मेहनत कर रखी होगी उसका कट ऑफ आ जाएगा, आपने कर रखी है तो आप इस कट ऑफ में आ जाएंगे। आपको इस बारे में बिल्कुल अभी नहीं सोचना है, अब रिजल्ट का वेट करना है। तो सर रिजल्ट का वेट तो करेंगे, पर रिजल्ट आएगा कब, रिजल्ट कब आएगा, व्हेन विल रिजल्ट कम? तो बच्चों रिजल्ट जो है वो जून महीने के फर्स्ट या सेकंड वीक तक आ जाएगा, ठीक है, जून मंथ में आ जाएगा आपका रिजल्ट।
ये जेएनवी 2023 की बात हो रही है, जून मंथ में आपका रिजल्ट आ जाएगा, आप लोग वेट कीजिए, ठीक है। कभी-कभी किसी-किसी बच्चे का वेटिंग में नाम आ जाता है, ठीक, तो जून में आपका रिजल्ट आएगा, आप सब वेट कीजिए। कट ऑफ कितनी जाती है वो समय पर छोड़ते हैं। फिफ्थ क्लास तो पास हो गई, नवोदय में जाने के लिए चांसेस भी हैं, तो अब क्या हम किसी स्कूल में एडमिशन लें या ना लें, ये बहुत बड़ा सवाल है पेरेंट्स के लिए भी, बच्चों के लिए भी। तो मेरी एक बात समझिए बच्चों, जब तक कोई काम सीनियर्स ने हमें सिखाया है, हमने बड़ों से सीखा है कि जब तक कोई काम सुनिश्चित ना हो जाए आप उसको सुनिश्चित ना मान लें। जब तक जेएनवी आपको एडमिशन ना दे दे तब तक आप अपने स्कूल से अपना टीसी ना निकलवाएं। अपनी सिक्स्थ का, यदि आपने फिफ्थ क्लास में जेएनवी का एग्जाम दिया है, सिक्स्थ क्लास फिफ्थ क्लास आपने पास आउट कर लिया है, सिक्स्थ को एज इट इज कंटिन्यू रखिए। कब तक? तब तक जब तक आपका पूरी तरह से जेएनवी में एडमिशन कंफर्म ना हो जाए, एडमिशन आपका हो ना जाए। क्योंकि कट ऑफ में आने के बाद भी कितने बच्चों का पेपर वर्क में या किसी भी कारण से डॉक्यूमेंट्स में की वजह से एडमिशन में दिक्कत भी आ जाती है, कोई भी परेशानी आ सकती है। तो जब तक आपका एडमिशन फाइनल ना हो जाए, आप जिस स्कूल में हैं, जिस जगह भी हैं, वहाँ आराम से आप पढ़ते रहिए। या कुछ बच्चे मान लीजिए प्राइमरी स्कूल में फिफ्थ क्लास में थे, वो सिक्स्थ में कहीं और एडमिशन ले लें, ये एक समझदारी भरा डिसीजन होगा, ये बहुत ही विजडम भरा डिसीजन है कि आप सिक्स्थ क्लास अपनी कंटिन्यू करें। जब आपको जेएनवी बुलाए कि आप कट ऑफ के अंदर आ गए हैं, आपके लिए सीट कंफर्म्ड है, एडमिशन ले लीजिए, आपका सारा डॉक्यूमेंटेशन हो जाए, उसके बाद आप अपने वर्तमान यानी प्रेजेंट स्कूल से अपना टीसी निकलवा सकते हैं, है ना, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट ले सकते हैं और आप आराम से जेएनवी को ज्वाइन करें। और ये बहुत अच्छा होगा, ये हमारी कामना भी है। चलिए और देखते हैं क्या-क्या प्रश्न हैं बच्चों के और पेरेंट्स के दिमाग में। जिन बच्चों ने एग्ज़ाम दे दिया है, फिफ्थ पास कर ली है, उसके लिए क्या-क्या ऑप्शंस हैं। अब सुनिए बच्चों, या तो आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, या तो जीतेंगे या सीखेंगे। मैं तो दो ही बातें कहता हूँ, या तो हम जीतेंगे या हम सीखेंगे। ऐसे बहुत से एग्जाम्पल्स है बच्चों, मेरे साथ ही बच्चे पढ़ते हैं, मैं बाय नेम आपको, आपको उनसे मिलवा भी सकता हूँ अपनी ऑनलाइन क्लासेस में, आज भी वो मेरे साथ जुड़े हुए हैं। कितने बच्चे ऐसे हैं जिनका नवोदय में सिलेक्शन हो गया लेकिन वो नहीं जाना जाना चाहते, वो the speedy brains के साथ कंटिन्यू किए हुए हैं क्योंकि उन्हें अच्छी पढ़ाई यहीं पर मिल रही है तो वो नहीं जाना चाहते, वो उनका अपना डिसीजन है। कुछ बच्चों को जेएनवी जाना है वो जाते हैं, मोस्ट वेलकम, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैंने ये पाया बच्चों कि अभी 2023 का जो सैनिक स्कूल एग्ज़ाम हुआ, 7 जनवरी 2023 को एग्ज़ाम हुआ था, 8 जनवरी 2023 को एग्ज़ाम हुआ था, सॉरी। उस एग्ज़ाम में हमारे ही कितने सारे बच्चों ने अच्छे मार्क्स लिए, 280, 285, 292।
लेकिन एक बच्ची ऐसी भी थी जिसने 140 मार्क्स लिए, एक बच्ची ऐसी थी जिसने 150 मार्क्स लिए थे, एक बच्ची के 163 मार्क्स। लेकिन नवोदय में उन बच्चों ने अपनी तैयारी नहीं छोड़ी, कंटिन्यूटी नहीं छोड़ी, वो चलते गए। उन्होंने हमसे पूछा, सर हम क्या करें? हमने कहा just do your work, progressive रहो, अपना काम करो, अपनी तैयारी करते रहो। उन बच्चों ने तैयारी नहीं छोड़ी, कंटिन्यूटी बरकरार रही, तो जितना वो पहले कर चुके थे उससे आगे बढ़े और इतना चेंज आया कि 100 में से वो बच्चे जब वो नवोदय में 96, 97.5, एक बच्ची 95 मार्क्स ले रही है। ये बहुत अच्छी बात है। बाकी सब तो अच्छे बच्चे जो हैं जो वो ले रहे हैं, लेकिन जो 140 पर थे सैनिक में, अभी नवोदय में 96, 97 ले रहे हैं। तो कंटिन्यूटी का बहुत फ़र्क पड़ता है और फ़र्क पड़ता है टाइम का। होता क्या है बच्चों कि बच्चों की और पेरेंट्स की एक धारणा धारणा क्या होती है कि तीन महीने से चार महीने की प्रिपरेशन करा देंगे, कोई एक महीने का क्रैश कोर्स करा देंगे, बच्चे का एग्जाम निकल जाएगा। लेकिन होता क्या है कि उसमें मेजोरिटी ऑफ बच्चे का एग्जाम नहीं निकलता। जो इंटेलिजेंट है, जो बहुत हार्ड वर्किंग है, वो अपना एग्जाम को क्लियर कर लेता है। लेकिन ज़्यादातर बच्चे एक महीने की या तीन महीने की प्रिपरेशन में एग्ज़ाम नहीं निकाल पाते हैं। जिनका भी नवोदय में जरा सा भी उन्हें लगता है कि मेरे मार्क्स 90 से नीचे हैं, फिर से बोल रहा हूँ मैं, अगर आपको लगता है मेरे मार्क्स नाइन लेस देन 90 हैं, तो आपके लिए अभी भी बहुत सारे ऑप्शंस खुले हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं है, नवोदय में नहीं होगा। और दूसरी बात, जब आप फिफ्थ क्लास में हैं, अगर कोई बच्चा ये सोचता है कि मैं अगले साल फिर से नवोदय का एग्ज़ाम दे दूंगा, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि नवोदय का एग्ज़ाम वही बच्चा दे सकता है जो third, fourth and fifth class को कंटिन्यूअसली पास करता हुआ आ रहा हो और आने वाले सेशन में वो सिक्स्थ के लिए एग्ज़ाम दे दे। कोई बच्चा अगर ये सोचे सोचे कि मैं फिफ्थ क्लास को फिर से रिपीट कर लूँ, तो वो नवोदय का एग्ज़ाम नहीं दे पाएगा, ये लीगल नहीं है। नवोदय सिर्फ वन टाइम चांस देता है आपको सिक्स्थ क्लास के लिए। लेकिन अगर आपने अपनी तैयारी जारी रखी, आज जहां आप हैं वहां से आपने अपनी तैयारी को कंटिन्यू किया, किसी भी इंस्टीट्यूट के साथ किया, हम ये नहीं कहते आप the Speedy Brains में के साथ कर रहे हैं, लेकिन किसी भी इंस्टीट्यूट के साथ अगर आपने उस तैयारी को कंटिन्यू रखा तो आप पहले से चार कदम और आगे चले जाएंगे। लेकिन अगर आपने अपनी तैयारी को रोक दिया, अपने लर्निंग प्रोसेस को रोक दिया, तो बच्चों आप फिर से ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे और ज़ीरो से स्टार्ट करना बहुत मुश्किल होता है। अभी तो आपकी एज कम थी, अभी तो आप फिफ्थ क्लास के स्टैंडर्ड पे थे, जैसे ही आप नाइन्थ के लिए नवोदय को ट्राई करेंगे, क्योंकि नाइन्थ में भी डिस्ट्रिक्ट वाइज कुछ सीट्स खाली होती है, तो नवोदय का एंट्रेंस एग्जाम नाइन्थ लेवल पे भी होता है, लेकिन वो बहुत टफ हो जाता है। उसके लिए आपको अपने आप को बहुत ज़्यादा ग्रूम करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा पॉलिशिंग करनी पड़ेगी, पढ़ना होगा, हार्डवर्क होगा, और वो हार्डवर्क आप फिर से करेंगे ज़ीरो से, ये संभव नहीं है। अगर आप रेगुलर ये दो साल तैयारी करते हैं तो नाइन्थ में एक ऑप्शन तो ये कि आप नवोदय जा सकते हैं।
दूसरा ऑप्शन, आप R I M C eighth class में क्वालिफाई कर सकते हैं। आप सिमुलतला, नेतरहाट विद्यालय, Ramakrishna mission, R M S राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल के लिए, सैनिक स्कूल के लिए अगर आपकी एज है तो आप ट्राई कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस आपके लिए खुले हुए हैं। आपका, आप कहीं भी रहेंगे बच्चों तो मेन उद्देश्य तो पढ़ाई है। मेन उद्देश्य, हम नवोदय या सैनिक क्यों जाते हैं? इसलिए जाते हैं कि वहाँ पर हमें डिसिप्लिन मिलता है, अच्छी पढ़ाई होती है, और वो अच्छी पढ़ाई अगर आपको आपके स्कूल में मिलेगी तो वो भी बेस्ट है। तो मेन मोटिव तो है शिक्षा, हमें अच्छी शिक्षा चाहिए, अच्छे गुण चाहिए, और वो हमारे लिए खुले हुए हैं। अगर हम लेने वाले हैं अच्छी शिक्षा तो हमारे लिए उस, वो, वो जगह ओपन है, वो शिक्षा हमें हर जगह मिल सकती है। तो आपको क्या चाहिए इस पर निर्भर करता है, और, और कहाँ चाहिए ये आपके हार्डवर्क पर निर्भर करता है। सैनिक स्कूल का एग्ज़ाम की तैयारी आप कर सकते हैं, आरएमएस राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल की, बनारस में काशी विद्यापीठ स्कूल की तैयारी कर सकते हैं आप, गुरुकुल कुरुक्षेत्र की तैयारी, सिमुलतला विद्यालय, नेतरहाट, और ये सारी तैयारियां एक ही कंपटीशन, एक ही एग्जामिनेशन की तैयारी, मतलब कॉमन एंट्रेंस की तैयारी the speedy brains खुद करवाता है, आप उससे जुड़ सकते हैं। और बच्चों को कभी भी ये नहीं सोचना चाहिए कि हमारा समय चला गया या हम नहीं कर पाए, अब हम जो थे वो कुछ कमज़ोर हैं, बाकी बच्चे थे, ऐसा कभी नहीं सोचना। होता क्या है बच्चों, जब आप कंटिन्यूअस प्रोसेस में लगे रहते हैं तो आपका सिलेक्शन होता है। जितने भी बड़े-बड़े एग्जाम्स होते हैं, आईएएस के एग्जाम हुए, यूपीएससी हुए, फर्स्ट टाइम सबका नहीं निकलता। 95% बच्चे फर्स्ट टाइम फेल हो जाते हैं, फेलियर हो जाता है, वो फिर से ट्राई करते हैं। तो जो फिर से ट्राई करता है तो वो क्या करता है, वो इतनी तैयारी तो कर चुका है फर्स्ट, फर्स्ट अपने पहले अटेम्प्ट में कि अब उसे पीछे से तैयारी नहीं करनी, वहाँ से वो आगे की तैयारी शुरू करता है, पॉलिशिंग करता है, पॉलिसी बनाता है, स्ट्रेटजी बनाता है, सब्जेक्ट को वापस से रिवाइज करता है सारा, तब उसके मार्क्स आते हैं बच्चों अच्छे, तब ऑल इंडिया रैंक वन आती है, तब उसकी रैंक लगती है ऑल ओवर इंडिया में। और जो बच्चा उसके साथ में तैयारी कर रहा होगा उसे लगेगा कि मैं विफल हो गया, ये ये तो रैंक वन आ गया और मैं फेल हो गया। तो होता क्या है, उसकी रैंक वन आने में बच्चों एक राज की बात पता है क्या है कि वो तैयारी को कॉन्टिन्यूसली जारी रखता है। और अगर आप ऐसा करेंगे ना, आप डेफिनेटली कभी भी कभी भी आप असफल नहीं होंगे। और पेरेंट्स को भी हमेशा बच्चों का मोटिवेशन करना है और बच्चों को भी मोटिवेट रहना है कि हम किसी से कम नहीं है, हम तैयारी जारी रखेंगे। मैंने आपको एग्जांपल दिया ना कुछ बच्चों के, सैनिक में उनके 50% मार्क्स थे, 300 में से 140, 153, 150, और अभी उनके 96% मार्क्स, 95%, 97%। अभी ये जो जेएनवी का एग्जाम हुआ है आपका, ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल को। तो बच्चों, आपको कभी भी हार नहीं माननी है, आपको कभी भी तैयारी करनी हो, the speedy brains आपके साथ में है, आप ज्वाइन कीजिए, आपका जहां मन करे ज्वाइन कीजिए, लेकिन the speedy brains ज्वाइन करते हैं अगर आप, तो ऑल इंडिया के जितने भी बेस्ट स्कूल्स हैं उनका एक कॉमन जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन, एक कॉमन बैच अगर आप लेते हैं तो किसी भी एग्जाम को आप क्रैक कर सकते हैं, उसकी तैयारी कर सकते हैं। पूरी स्ट्रेटजी होगी और पूरा होल ईयर कोर्स होगा। उसमें आपके स्कूल का सिलेबस भी हम कवर करेंगे, उसमें एंट्रेंस का पूरा सिलेबस कवर किया जाएगा। तो इस, इस तरीके से आपको ना तो स्कूल का प्रेशर लेना होगा, ना तो एंट्रेंस का प्रेशर लेना होगा। और जहां पर भी आपको लगता है बेहतर तैयारी हो, बस आप तैयारी करें। रुक जाएंगे तो आपको फिर से जीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा और वो बहुत, वो बहुत ख़राब होगा आपके लिए, क्योंकि आप इस एग्ज़ाम को देकर समझ गए होंगे, इस एग्ज़ाम को अटेम्प्ट करके आप समझ गए होंगे कि किसी भी कंपटीशन को निकालना इतना आसान नहीं होता। एक स्ट्रेटजी होती है, मुश्किल भी नहीं है, स्ट्रेटजी है, पंक्चुअलिटी है, परसिवरेंस है, सब्र है, उसके साथ ही आप किसी कंपटीशन को क्रैक कर पाएंगे। अगर कोई बच्चा ये सोचे कि जैसे हम स्कूल में 10-12 क्वेश्चंस याद करके गए, पास हो गए, एंड then competition में भी ऐसे हो जाएगा, तो ये बिल्कुल गलत बातें हैं। इसे आप इस पर बिल्कुल विश्वास मत कीजिएगा। और जिन्होंने एग्जाम दिया उन्हें तो पता ही लग गया होगा कि एग्जाम का क्या लेवल है, कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आपको एक अच्छे संस्थान का चुनाव करना है, स्कूल में कंटिन्यूटी रखनी है, जब जेएनवी बुलाएगा तभी जाना है। संस्थान का चुनाव अच्छा करें, अपनी तैयारी जारी रखें, क्योंकि ऑप्शंस आपके सामने बहुत सारे खुले हुए हैं। एट्थ में आरआईएमसी का एग्जाम होता है, रॉयल इंडियन मिलिट्री कॉलेज। जो बच्चे सैनिक स्कूल में, हमारे कितने बच्चे सिक्स्थ क्लास सैनिक स्कूल में क्वालिफाई नहीं करते हैं, लेकिन हमारे कितने बच्चों ने एट्थ क्लास में अपनी तैयारी जारी रखी, सिक्स्थ में हार नहीं माने, पूरे सेवन्थ उन्होंने हमारे साथ पढ़ा, एट्थ में हमारे साथ पढ़े। रॉयल इंडियन मिलिट्री कॉलेज में साल में सिर्फ 50 एडमिशन्स होते हैं, बच्चों ने क्वालिफाई, क्वालिफाई करके दिखाया। तो सैनिक आपका नहीं हुआ या नवोदय आपका नहीं हुआ, आप एक दो मार्क से रह गए, तो इसका मतलब ये नहीं कि जीवन में कुछ भी आपका नहीं होगा। उससे बेहतर करके दिखाया बच्चों ने, आरआईएमसी ज्वाइन किया। तो आप अच्छे संस्थान का चुनाव करें, अच्छे टीचर्स का चुनाव करेंगे तो डेफिनेटली जीत आपको मिलेगी। बस आपको विश्वास करना होगा अपने टीचर पर, अपनी किताबों पर। तो जेएनवी में अगर किसी को सस्पेंस है, पढ़ाई कभी नहीं रोकनी। जेएनवी, जेएनवी में जाएंगे तो भी पढ़ाई करेंगे, सैनिक में जाएंगे तो भी पढ़ाई करेंगे। लर्निंग, मैं हमेशा बच्चों को ये सिखाता हूँ कि अपने लर्निंग स्ट्रेटजी को आपको नहीं छोड़ना है, हमेशा आपको लर्न करते रहना है, पूरी जिंदगी आपको सीखते रहना है। जिस दिन आपने सीखना बंद कर दिया उस दिन इंसान, इंसान की कोई वैल्यू नहीं है। जिसने सीखना बंद कर दिया वो जीरो के समान हो जाएगा, खत्म, जीरो हो गया वो। तो What are the options, ये आपने देख लिया, ऑप्शंस आपके पास भरपूर हैं, आपको ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है। अगर आपको थोड़ी सी भी कंफ्यूजन हो, the Speedy Brains हमारी वेबसाइट है, वहां से आप हमारा नंबर भी ले सकते हैं, आप हमारे ऑफिस में कॉल कर सकते हैं, काउंसलिंग के लिए बात कर सकते हैं। कोई भी आपको तक, कोई भी आपके मन में छोटा सा भी कंफ्यूजन है, आप हमसे जुड़ सकते हैं, आपका कंफ्यूजन हम दूर करेंगे। चलिए और देखते हैं बच्चों, what should students coming in class fourth and fifth. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है उन बच्चों के लिए, अभी तक तो बात उनके लिए थी जवाहर NAVODAYA VIDYALAYA. जो फोर्थ में या फिफ्थ में बच्चे हैं वो क्या करें? तो पेरेंट्स मैं आपको समझा दूं बच्चों कि अगर आप फोर्थ में हैं या फिफ्थ में हैं तो फिफ्थ वालों के लिए तो बहुत ही अच्छा अवसर है, वो ज्वाइन करें the Speedy Brains. पूरे होल ईयर स्कूल का सिलेबस भी कराएंगे उन्हें, सैनिक स्कूल का पूरा सिलेबस कराएंगे, आरएमएस का पूरा सिलेबस कराएंगे। अगर आपको कॉमन एंट्रेंस की तैयारी करनी है, यानी किसी भी स्कूल का आप एग्जाम देंगे और आपका क्लियर हो जाए, तो वो भी कोर्स है अपने पास और आपके स्कूल का सिलेबस भी सारा अपने पास में है। ईयरली अच्छे से पूरी, पूरे ईयर प्रिपरेशन करेंगे, क्योंकि मैंने आपको बताया कि हर तैयारी एक समय मांगती है, पंक्चुअलिटी मांगती है, निरंतरता, परसिवरेंस, सब्र मांगती है, डेडिकेशन, हार्डवर्क, ये सारी चीज़ें जब इकट्ठी होती है, सम्मिलित होती हैं, तभी जाके सिलेक्शन होता है। और पूरा समय हमें देना होगा इस तैयारी को। तो पेरेंट्स मेरी बात समझे कि पांचवी के बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा अवसर है और बहुत बेहतरीन, अच्छे से भी अच्छा अवसर फोर्थ क्लास के बच्चों के लिए है। अगर कोई बच्चा फोर्थ क्लास, जैसे कि मैंने बताया टाइम मांगती तैयारी, तो टाइम जितना ज़्यादा देंगे उतना अच्छा होगा। फोर्थ क्लास से अगर कोई बच्चा हमारे साथ जुड़ता है तो सैनिक स्कूल, यकीन मानिए एंट्रेंस स्कूल की तैयारी उसे फिफ्थ क्लास के एंट्री करते तक पूरी करा दी जाती है और फिफ्थ क्लास में वो पूरा रिवाइज करता है। और the number of times आप जितना ज़्यादा रिवाइज करेंगे उतना ही ज़्यादा आप सिलेक्शन की तरफ नहीं, आप ऑल इंडिया रैंक वन की तरफ बढ़ेंगे। ये मेरा मानना है, मेरा तजुर्बा, हमारा एक्सपीरियंस है। लगभग 20 साल से ऊपर का एक्सपीरियंस हमें ऑफलाइन में है और बच्चे हमारे साथ पढ़कर बहुत ही अच्छे मार्क्स लाए हैं, अच्छे अच्छे स्कूल्स में सेलेक्ट हुए हैं। तो हमारा अपना एक्सपीरियंस है कि जितना ज़्यादा समय दिया जाएगा तैयारी को, उतनी अच्छी तैयारी होगी और उतना ही आपका एक्यूरेसी रेट होगा अपने गोल को अचीव करने का। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था, फोर्थ और फिफ्थ वाले क्या करें? तो फोर्थ और फिफ्थ वाले सिर्फ और सिर्फ अपनी तैयारी पर फोकस करें। अगर फिफ्थ में भी आएंगे तो बहुत अच्छा है, फोर्थ में आएंगे तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। फोर और फाइव को अच्छे से तैयारी करवाएंगे और आपको आपके ड्रीम स्कूल तक पहुंचा कर रहेंगे। और सिर्फ पहुंचाएंगे नहीं, अगर आपने यकीन मानिए दो साल, फोर्थ वालों ने दो साल और फिफ्थ वालों ने एक साल दिया, तो ऑल इंडिया में आपकी बेहतरीन रैंक भी लग सकती है। क्योंकि तैयारी का एक ही फॉर्मूला है, वो है सब्र, परसीवरेंस, डेडिकेशन, हार्ड वर्क, ये सारी चीज़ें और टाइम मांगती तैयारी हो, ये सब आपको देना होगा। चलिए और देखते हैं, why join us and choose our mentorship, क्यों हमें ज्वाइन करें, ये भी सवाल होगा, आप सोच रहे हो हमें क्यों ज्वाइन करें। तो मैं यही कहूँगा कि जिस इंटेंशन से, जिस नीयत से हम बच्चों को पढ़ाने आए हैं, हमारी नीयत है कि हर बच्चा लर्न करे। मैं बच्चों को यही कहता हूँ, आप कहीं भी पढ़ें, स्कूल में पढ़ें, हमारे टीचर्स यही समझाते हैं, आप स्कूल में पढ़ें तो लर्न करें, आप इंस्टीट्यूट में आए तो लर्न करें, आप किसी भी इंस्टीट्यूट में जाएं, किसी भी टीचर का आप ऑनलाइन वीडियो देखें, आप सिर्फ लर्न करें। और रिजल्ट ओरिएंटेड फोकस रहता है हमारा। हमारा ऑफलाइन इंस्टीट्यूट है, लगभग 20 सालों से हमने बच्चों को सिलेक्ट कराया अच्छे अच्छे एग्जाम्स में। तो कहते हैं ना, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। तो आप हमारी ट्रायल क्लास से जुड़ें, आप हमें आजमाएं, आप सोचें कि आपको ही सोचना पड़ेगा कि आप हमें ज्वाइन क्यों ना करें। तो आप अपने बच्चे को हमारी ट्रायल क्लास से जोड़ सकते हैं। हमारे बैचेज अभी चल रहे हैं सैनिक स्कूल आरएमएस के और कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन के भी बैचेज चल रहे हैं। किसी भी स्कूल का आपको अपने बच्चे, बच्चे को एग्जाम दिलाना है ऑल ओवर इंडिया का, या किसी बच्चे को देना है, तो वो हमसे जुड़ सकता है the speedy brains app के माध्यम से। Thank you.